A very good evening to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education key86 में। इस वीडियो के माध्यम से आज हम बात करेंगे Bharat Electronics Limited की एक और नई recruitment के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये इस बार अप्रेंटिस की vacancy है और इंजीनियर, ग्रेजुएट इंजीनियर इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो कब से आवेदन करना है और कब तक आवेदन करना है, क्या eligibility criteria है, इन सब के बारे में इसका ऑफिशियल अपडेट देने जा रहे हैं। वीडियो को अंत तक देखिएगा और हाँ, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का notification आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जाता रहे। दोस्तों लेकर चलते हैं, यहाँ पे सबसे बड़ी अपडेट है। और दोस्तों आप सभी को एक अपडेट और दे दें कि बिहार बीपीएसएससी यानी कि बिहार प्रवर्तन अवर निरीक्षक की तरफ से कल से आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा इसके मेंस एग्जाम को लेकर, जिसके बारे में हमने आपको YT Education channel पे एक वीडियो बना के अपलोड भी कर दिया है। वीडियो को देख लीजिएगा और अपनी तैयारी के लगे रहिए अपनी तैयारी में। ऑल द बेस्ट है आप सभी छात्रों का जिनका कि एग्जाम यहाँ पे 29 अगस्त को है आपका बीपीएसएससी ईएसआई मेंस का। चलिए दोस्तों, हम बात करेंगे अब यहाँ पे BEL यानी कि ग्रेजुएट इंजीनियर की अप्रेंटिस vacancy की अपडेट को लेकर, जिसके बारे में सारा डिटेल आपको यहाँ से देखने को मिलेगा। यहाँ से मैं आपको दिखला देना चाहता हूँ, ये सारा डिटेल जो है यहाँ से आप देख सकते हैं। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, जहाँ से आपको इसके notification आउट कर सकते हैं, आप लोग देख सकते हैं यहाँ से, ठीक है। ये मैं आपको जो है लिंक जो है ये दे दूंगा आप लोगों को यहाँ से अपडेट करके, और notification में डाल दूंगा यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, ताकि आपको सारी डिटेल जो है अप टू डेट मिल सके। दोस्तों जो इसका notification है यहीं पे दिया गया है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं सारी चीज़ें और क्या सैलरी मिलेगी। एक्चुअली सैलरी नहीं, ये स्टाइपन मिलता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे क्या है कि जो अप्रेंटिस की vacancy को लेकर यहाँ पे जो भी आपको सैलरी प्रोवाइड होती है वो एज ए अप्रेंटिस यहाँ पे स्टाइपन दिए जाते हैं। तो यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट संख्या नोट कर सकते हैं। सबसे पहले तो ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिस की टोटल vacancy है और ये 50 ग्रेजुएट इंजीनियर अप्रेंटिस को यहाँ पे लिया जाएगा as the act of 1961 apprentice. जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बताना चाहेंगे यहाँ पर कि कौन कौन से डिसिप्लिन में ये recruitment जारी की गई है, एक्चुअली vacancy अपडेट की गई है, तो ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। यहाँ पे यह एक तो मैकेनिकल इंजीनियर में 20 पोस्ट हैं और यहाँ पे आपका एक साल का ड्यूरेशन होगा, किसके लिए, तो ट्रेनिंग पीरियड का आपका, ठीक है। और इस दौरान आपको ग्यारह हज़ार एक सौ दस रुपये जो है आपको स्टाइपन सैलरी के रूप में दी जाएगी। दूसरा पोस्ट है दोस्तों यहाँ पे कंप्यूटर साइंस इंजीनियर्स को लेकर है, computer science and technology computer में और टेक्नोलॉजी एंड कंप्यूटर इंजीनियरिंग को लेकर है। टोटल 10 पदों की ये vacancy है यहाँ पर, ठीक है। एक साल का इनका भी ट्रेनिंग पीरियड होगा और इनको भी स्टाइपन सैलरी ग्यारह हज़ार दिया जाएगा दोस्तों। तीसरा है दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग को लेकर, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेली कम्युनिकेशन को लेकर, electronics and tele communication engineer and electronics को लेकर 10 पदों की यहाँ भी vacancy है। एक साल का ट्रेनिंग पीरियड होगा और ग्यारह हज़ार एक सौ दस रुपये सैलरी प्रोवाइड आपको की जाएगी दोस्तों।
अगला पोस्ट है यहाँ पे सिविल इंजीनियर का, और ये सिविल इंजीनियर की पोस्ट है दोस्तों दस, इनका भी एक साल का यही अपडेट है यहाँ से, ट्रेनिंग पीरियड और सैलरी भी आपको बिल्कुल सेम है, यानी कि ग्रेजुएट अप्रेंटिस की जो सैलरी है वो बिल्कुल सेम है। टोटल यहाँ पे पचास पदों की ये जो vacancy है, इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं दोस्तों नौ अगस्त से लेकर उनतीस अगस्त के बीच में। लिंक एक्टिवेट हो चुका है, मैंने लिंक का डिस्क्रिप्शन, जो लिंक का अपडेट है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप जाके डायरेक्टली वहाँ से आवेदन भी कर सकते हैं छात्र। दोस्तों आप सभी को एक चीज़ क्लियर कर दें कि eligibility criteria की अगर हम बात करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इंडियन जो कि नागरिकता रखते हैं वही आवेदन कर सकते हैं, और आपका बी बी टेक होना चाहिए दोस्तों इन सभी डिसिप्लिन में, इन सभी ब्रांचेज में जो कि अपडेट दिया गया है। और ए आई सी टी अप्रूवल होना चाहिए आपका जो सर्टिफिकेट है, और तीस ग्यारह दो हज़ार अठारह के बाद का आपका डिग्री होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा, यानी कि आप पास आउट होने चाहिए जो भी, यानी कि एज को लेकर बहुत ही ध्यान रखा गया यहाँ पे। जी हाँ, एज रखा गया यहाँ पे पच्चीस साल का, जो कि आपका तीस नवंबर दो हज़ार ग्यारह को बेस ईयर मान के वहाँ से काउंट किया जाएगा। उससे पहले का आपका बर्थ होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। एज रिलैक्सेशन आपको S C S T, P W D और ओ बी सी के छात्रों को मिलेगा, जहाँ पर पाँच वर्ष और तीन वर्ष है रिस्पेक्टिवली। ठीक है दोस्तों, सिलेक्शन क्राइटेरिया की अगर बात कर लें यहाँ पे, तो फाइनल जो आपका परसेंटेज मार्क्स के आधार पर यहाँ पे सीधे आपका सिलेक्शन किया जाएगा, जो कि बी बी टेक में आपके डिग्री बनी हुई है। जी हाँ, पास जो class will be required for the employ ward section. ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पे पांचवा अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट है। पास क्लास जो भी सिर्फ पास हैं उनको यहाँ पे क्या है तो एम्प्लॉय वार्ड सेक्शन में सिलेक्शन के तौर पे यहाँ पे सेलेक्ट किया जाएगा दोस्तों। ठीक है, अगर आप आवेदन करते हैं तो। <clears throat> दोस्तों यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं इस vacancy को लेकर, यहाँ देख लीजिएगा। क्वेश्चन यहाँ पे है कि पहला अपडेट है कि candidate who fill fulfil the above criteria can apply here, और the duration of apprentice training जो होगा आपका एक साल का होगा। <clears throat> स्टाइफन दिए जाएंगे दोस्तों आपको अप्रेंटिस एक्ट नाइनटीन सिक्सटी के तहत ग्यारह हज़ार एक सौ दस रुपये, और रिजर्वेशन उन्हीं को मिलेगा जो कि इसके लिए योग्य होंगे, उनका सर्टिफिकेट वगैरह लगेगा यहाँ पे। ठीक है, आप जो है यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पोर्टल पर W W W dot M H R D dot nats dot G O V dot in के ऑफिशियल वेबसाइट पे अपना रजिस्ट्रेशन जरूर कर लीजिएगा। उनतीस अगस्त से पहले आपको ये रजिस्ट्रेशन कर लेना है। ठीक है, तो ये काम जरूर कर लीजिएगा, तभी आप इस फॉर्म को आवेदन कीजिएगा। दोस्तों candidate should not the have completed under the terminated the apprentice midway the pursuing their the apprentice with the organisation are not eligible. यहाँ पे अगर आपने यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नहीं शो किया है तो आपको एलिजिबल माना ही नहीं जाएगा इसके लिए। इसलिए मैं आपको बता दूं कि अप्रेंटिस अपडेट है दोस्तों, ग्रेजुएट अप्रेंटिस की जॉब है, तो आपको यहाँ पे आवेदन करने से पहले रजिस्ट्रेशन खुद को करना होगा ही होगा। Then जाके आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट से जाके आपको आवेदन करना होगा, अप्लाई करना होगा। ठीक है, तो जो भी छात्र इंटरेस्टेड हैं सबसे पहले तो इस वेबसाइट पे जाएं और अपना रजिस्ट्रेशन ज़रूर कर लेंगे। ये सारे क्राइटेरिया हैं दोस्तों यहाँ पे जो कि आपको इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं इस फॉर्म को भरने से पहले क्या करना है।
और देन आपको फॉर्म अप्लाई कैसे करना है। फॉर्म अप्लाई करते समय आपका आपका जो आधार कार्ड है वो पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए, वो भी अपलोड किया जाएगा। यहाँ पे क्वालिफिकेशन डिग्री, प्रोफेशनल डिग्री भी यहाँ पे अपलोड की जाएगी, तो उसका साइज यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है, चाहिए लेस देन वन एम बी होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। और फॉर्मेट जो है ना आपका देखिए फोटो का और सिग्नेचर का, ये जेपीजी फॉर्मेट का अपडेट दिया गया, 200 के बीच बड़ा नहीं होना चाहिए और ये साइज इसमें मिला लीजिएगा तभी आप आवेदन कीजिएगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से डिटेल आपको यहाँ पे दिया गया फर्निश करके, यहाँ पे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और जो भी आपके पास होगा एक ईमेल, वैलिड ईमेल आईडी होना चाहिए फॉर्म भरते समय, और मोबाइल नंबर भी आपका होना चाहिए जिसपे कि आपको ओटीपी भेजा जाएगा, तो आप यहाँ पे कंफर्म करेंगे। तो ये प्रोसीजर है यहाँ पे दोस्तों इनके फॉर्म को भरने का। यहाँ पे आप इसको स्टेप बाय स्टेप पहले पढ़ लीजिएगा, देन इसका आवेदन कर लीजिएगा दोस्तों। तो ये छोटा सा अपडेट था यहाँ से दोस्तों इसकी वैकेंसी को लेकर, जो कि BEL Bharat Electronics Limited की तरफ से ये जो अपडेट आपको दिया गया है ग्रेजुएट अप्रेंटिस ट्रेनी का, यहाँ से मैंने इसके पीडीएफ डाउनलोड किए हैं, आप भी इसके पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। जाके करियर वाले सेक्शन पे जाएंगे, रिक्रूटमेंट वाले सेक्शन पे आपको सारा डिटेल मिल जाएगा। ठीक है, तो आशा करते हैं दोस्तों कि ये सारी जानकारी से जो कि मैंने आपको यहाँ बताया है, यह सारा अपडेट यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एज क्राइटेरिया और आपका सैलरी कितना मिलेगा, इन सब का अपडेट जो कि मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया है। फिर भी आपका कोई डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएंगे। लेकिन जो भी आपको लिंक दिए गए हैं यहाँ पे, इसके पे जाके सबसे पहले तो आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन कर लेना। ये एम ये जो M H R D nets dot G O V dot in का ऑफिशियल वेबसाइट है, जहाँ पे आपको अप्रेंटिस एक्ट के तहत आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तभी आप इधर आवेदन कर सकते हैं। तो ये एक ऑफिशियल वेबसाइट है, लॉगिन कर लीजिएगा। यहाँ पे अगर आप पहले से Enrol हैं तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के चेक कर लीजिएगा कि आपका वैलिड है या नहीं, ठीक है, तभी आप उधर आवेदन कीजिएगा। ठीक है, तो कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, बताया जाएगा ज़रूर से। धन्यवाद मित्रों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का। और जिन छात्रों का यहाँ पे, जी हाँ दोस्तों, ई एस आई का एग्जाम है, उनको ऑल द बेस्ट, और ग्रेजुएट इंजीनियर्स को भी ऑल द बेस्ट यहाँ पे पचास पदों की जो वैकेंसी निकाली गई है उसके लिए। धन्यवाद।